यह है हमारा कोड़ेटिक पॉलिनॉमियल पी एक्स फोर इसका हम जीरो निकालेंगे फोर यू स्क्वाइर प्लस एट यू कंपेर कर लेते हैं कंपेरिंग विद एक्स स्क्वाइर प्लस बी एक्स प्लस सी वी गेट एक्वल टू फोर बी एक्वल टू एक्वल टू एट सी इसका है यह नहीं तो जीरो हो जाएगा e.c equal to 4 into 0 यह हो जाएगा 0, यहाँ बहुत 0 आ गया इसलिए हम इसमें middle term नहीं ले सकते तो इसको direct करेंगे direct लिख देते हैं px equal to 4u square plus 8u common ले लेते हैं common ले लेते हैं 4u 4u common लेते हैं yu plus 2 4 अगया yu अगया 2 okay 4 0s px equal to 0 then if for u equal to 0 then u equal to 0 यह हो जाएगा alpha यह पर 0 इसलिए हो कि यह मल्टिप्लाइ में यह डिवाइड में आएगा तो 0 हो जाएगा आलफा हो गया आप हम बेटे निकाल लेगते हैं इस यू प्लेस टू इक्वल टू जीरो देन यू इक्वल टू माइनस टू इक्वल टू यह हो गया बेटा ओके अलफा बेटा हमने निकाल लिया अब हम सम अफ जीरो और प्रोड़क्ट अफ जीरो वेरिफाई कर लेते हैं आप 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 सम ओफ जीरो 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 अलफा प्लेस बीटा एक्वल टू यह फॉर्मूला है माइनस बी बाइए अलफा है जीरो अप्लेस बीटा हमारा माइनस टू इक्वल टू इकवल टू थे बी कितना है एक और एक इतना है 4 यह हो जाएगा माइनस टू इक्वल टू माइनस टू क्योंकि 4 तू जा एट यहां पर 1 हो जाएगा यहां पर 2 हो जाएगा कैंसल हो जाएगा यह वेरिफाय हो गया अब हम प्रोड़क्ट ओफ जीरोज कर लेते हैं प्रोड़क्ट ओफ जीरोज एल्फा डॉट बेटा एक्वल टू सी बाइए फॉर्मूला है पूट कर देते हैं अल्फा है जीरो इन्टो बेटा है माइनस टो इक्वल टू सी है जीरो एक इतना है फूर यह होगया जीरो इक्वल टू जीरो एक्वल टू जीरो एंस वेरिफायद जीरो फिटीरो एंस